सो हेलो एवरीवन, मेरा नाम है शमसुल और Jankaripur यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपका ई श्रम कार्ड बना है तो आप किस तरह से अपने ई श्रम कार्ड का पैसा यानी कि जो पहली किस्त ट्रांसफ़र की गई है वो किस तरह से घर बैठे ही चेक कर सकते हैं। दोस्तों कल मैंने एक वीडियो बनाई थी, उसमें भी मैंने आपको बताया था कि किस तरह से आप लोग घर बैठे अपने ई श्रम कार्ड का पैसा चेक कर सकते हैं। तो वहां पर प्रॉब्लम ये आ रही है, जैसे ही आप लोग उस वेबसाइट पर जाते हैं तो आप जब अकाउंट नंबर वगैरह फिल करते हैं, कैप्चा कोड भी फिल कर देते हैं और सेंड ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो वहां पर आपके मोबाइल फ़ोन पर कोई भी ओटीपी नहीं आ रहा है। इस वजह से आप लोग उस वेबसाइट के माध्यम से ई श्रम कार्ड का पैसा नहीं चेक कर पा रहे हैं। तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को दो ऐसे तरीके बताने वाला हूं जिन तरीकों से आप लोग अपने ई श्रम कार्ड का पैसा घर बैठे ही अपने मोबाइल फ़ोन से चेक कर सकते हैं, आपको कहीं पर भी जाना नहीं पड़ेगा। यहाँ पर दोस्तों आपने जब ई श्रम कार्ड बनवाया था तो उस समय आपने कोई सा भी बैंक अकाउंट दिया था, India post payment bank account दिया था, एयरटेल पेमेंट बैंक अकाउंट दिया था या फिर इसके अलावा एसबीआई, बैंक ऑफ बड़ौदा या फिर कोई भी बैंक अकाउंट दिया था, सभी बैंक अकाउंट का पैसा आप लोग चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों घर बैठे ही अपने ई श्रम कार्ड का पैसा अपने मोबाइल फोन से चेक करने के लिए आप लोग बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें जिससे कि दोस्तों आने वाली और भी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिलेगा, जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप Jankaripur वेबसाइट पर आ जाएंगे या फिर किसी भी ब्राउज़र में आपको टाइप करना है W W W Jankaripur dot com, तो भी आप इस वेबसाइट पर आ जाएंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ नीचे की साइड में आना है। यहाँ पर मैंने पूरा आर्टिकल लिख रखा है कि श्रम कार्ड का पैसा किस प्रकार से आप लोग चेक कर सकते हैं। तो सिंपली से इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर कंप्लीट आर्टिकल आ जाएगा। और यहाँ पर दोस्तों मैंने ई श्रम कार्ड का पैसा चेक करने के दो तरीके बताए हुए हैं। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको एक सरल सा और सबसे आसान तरीका बता देता हूँ और उसके बाद दोस्तों मैं आपको दूसरा तरीका बताने वाला हूँ। तो पहला तरीका दोस्तों ये है कि आपका अकाउंट किसी भी बैंक में हो, आप किसी भी बैंक में Missed call के जरिए अपना अकाउंट बैलेंस चेक कर सकते हैं कि पैसा आया है या फिर नहीं आया है। अब दोस्तों आप लोग सोच रहे होंगे कि Missed call का जो टोल फ्री नंबर होता है हम कैसे पता करेंगे कि हमारी बैंक का Missed call नंबर क्या है। तो यहाँ पर जब आप लोग वेबसाइट पर आएंगे, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक करके, तो यहाँ पर मैंने काफ़ी ज़्यादा बैंकों के Missed call नंबर दिए गए हैं। यहाँ पर जैसा कि आप लोग देख सकते हो, अगर आपका account State Bank of India में है तो यहाँ पर मैंने बैलेंस चेक करने का नंबर दिया गया है। आप लोग इस नंबर पर Missed call करेंगे तो आपका अकाउंट बैलेंस आपको देखने को मिल जाएगा। अगर आप लोग मिनी स्टेटमेंट निकालना चाहते हो तो यहाँ पर मैंने दूसरा नंबर दिया गया है, इस नंबर पर आप लोग कॉल करेंगे तो आपका मिनी स्टेटमेंट आ जाएगा। मिनी स्टेटमेंट यानी कि आपके अकाउंट में जितने भी ट्रांजैक्शन हुए होंगे वो सभी आपको देखने को मिल जाएंगे। इसी तरह से इनके अलावा आपका और भी किसी बैंक में अकाउंट है तो यहाँ पर मैंने और भी काफ़ी बैंकों के नंबर दिए गए हैं, जैसे कि देना बैंक, कोटक महिंद्रा बैंक और इसी प्रकार से Canara bank, Punjab national bank. तो आप लोगों को करना क्या है, इस वेबसाइट पर आकर के ये टोल फ्री नंबर हैं और जो Missed call वाले नंबर हैं, इन नंबर को नोट करके आपको एक Missed call दे देनी है। जैसे ही आप लोग Missed call करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि आपके अकाउंट में ये पैसा आया है या फिर अभी तक नहीं आया है। लेकिन यहाँ पर दोस्तों कंडीशन ये है कि आप उसी मोबाइल नंबर से Missed call करें जो भी मोबाइल नंबर आपके बैंक अकाउंट में लिंक है। तो इसीलिए दोस्तों ये बात मैंने आप लोगों को पहले से ही बता दी। तो दोस्तों ये तो हो गया पहला तरीका। अब हम बात कर लेते हैं कि दूसरा कौन सा तरीका है जिसके जरिए आप लोग अपने ई श्रम कार्ड का पैसा चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों आपने उमंग का नाम सुना ही होगा, अगर नहीं सुना है तो आप इस वेबसाइट पर आएंगे। यहाँ पर दोस्तों आपको एक लिंक मिलेगा, website link, क्लिक here. तो जैसे ही आप लोग क्लिक here वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आप उमंग वेबसाइट पर आ जाएंगे। और दोस्तों ये गवर्नमेंट की वेबसाइट है, इस वेबसाइट के माध्यम से कोई भी सरकारी पैसा आता है तो उस पैसे को आप लोग चेक कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों इसमें पैसा चेक करने के लिए थ्री डॉट पर एक बार क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर लॉगिन एंड रजिस्टर वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा। अगर आपने उमंग वेबसाइट पहले से ही यूज की होगी तो आपको यहाँ पर मोबाइल नंबर और पासवर्ड डाल करके लॉगिन कर लेना है। लेकिन अगर आप फर्स्ट टाइम यहाँ पर आए हैं तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा क्रिएट अकाउंट। आपको क्रिएट अकाउंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर आप लोगों को अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है। उस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, उस ओटीपी को यहाँ पर फिल करना है। ये कैप्चा कोड आप लोगों को इस वाले बॉक्स में फिल कर देना है। इसके बाद I agree वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, यानी कि यहाँ पर टिक लगाएंगे और इसके बाद रजिस्टर वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देंगे। इसके बाद नेक्स्ट पेज में आप लोगों को अपना पासवर्ड यानी कि आपका जो एम पिन है उसे क्रिएट कर लेना है, आप जो भी रखना चाहते हो, और आप लोगों का यहाँ पर अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों आप लोगों को फिर से इसी पेज पर आ जाना है। यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, सबसे पहला लॉगिन विद एम पिन और दूसरा लॉगिन विद ओटीपी। जैसा कि मैं यहाँ पर लॉगिन विद ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक करूंगा, यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है और इसके बाद गेट ओटीपी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। ओटीपी फिल करने के बाद लॉगिन वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा। इसे आपको कुछ स्क्रॉल करना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा पी एफ एम एस। तो सिंपली से इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको दो ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं, नो योर पेमेंट स्टेटस और दूसरा track your N S P payment. तो यहाँ पर आपको नो योर पेमेंट स्टेटस वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। लेकिन दोस्तों अगर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने अगर इस प्रकार से लिख के आए the service you are looking for is currently unavailable, तो समझ लीजिए ये वेबसाइट नहीं चलेगी और आप यहाँ से पैसा चेक नहीं कर सकते। लेकिन दोस्तों यहाँ पर किसी भी तरह का अगर पॉपअप नहीं आता है तो आप यहाँ से अपने ई श्रम कार्ड का पैसा चेक कर सकते हैं। अभी फिलहाल यहाँ पर करंटली अनअवेलेबल लिख के आ रहा है तो आपको क्लोज वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। लेकिन जब कभी भी ये अनअवेलेबल लिख के ना आए तो आप लोगों को किस तरह से चेक करना है, इसके लिए यहाँ पर आप एक अकाउंट नंबर डालेंगे। जो भी आपके बैंक का अकाउंट नंबर है यहाँ पर आप लोगों को बैंक का नाम सिलेक्ट करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो सभी बैंकों के नाम आपके सामने यहाँ पर आ जाएंगे। इसके बाद दोस्तों आपका जो मोबाइल नंबर है वो आपको यहाँ पर जो भी रजिस्टर किया था वही मोबाइल नंबर आ जाएगा। आप चाहें तो इसे चेंज भी कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों जब आप लोग सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपका जो भी पैसा आया हुआ होगा वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। लेकिन अगर पैसा नहीं आया होगा तो यहाँ पर नोट रिकॉर्ड फंड लिख के आ जाएगा। तो इस तरह से दोस्तों आप लोग अपने ई श्रम कार्ड का पैसा घर बैठे ही चेक कर सकते हैं। दोस्तों मैंने इस वीडियो में आपको दोनों ही तरीके बता दिए हैं।
इन दोनों तरीके में से आप लोग एक ना एक तरीकों को यूज करके अपने ई श्रम कार्ड का पैसा चेक कर सकते हैं। लेकिन इसके अलावा भी आपको ई श्रम कार्ड का पैसा चेक करने में कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं, या फिर इस वेबसाइट पर मैंने जिस भी बैंक का हेल्पलाइन नंबर नहीं दिया है तो आप लोग उस बैंक का नाम कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, जिससे कि दोस्तों मैं आप लोगों को उस बैंक का हेल्पलाइन नंबर भी इस वेबसाइट पर प्रोवाइड करा सकूँ। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा श्रमिक भाइयों में शेयर करें ताकि वो लोग भी अपने ई श्रम कार्ड का पैसा घर बैठे ही चेक कर सकें। और मिलते हैं दोस्तों फिर से किसी एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ।